हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? चलिए आज बनाते हैं Kacche aam ka achar। ये केरी आजकल आज आ रहा है ना, तो अभी तो गुठलियाँ पड़ी नहीं हैं, तो इसका चलिए अचार बना के दिखाते हैं। तो ये हमने राई और पानी वाला अचार बनाया है दोस्तों। तो इस तरीके से आप अचार बना के खाइए, पंद्रह बीस दिन महीना भर रख के खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी होता है, आप ज़रूर बना के एंजॉय करिएगा दोस्तों, बहुत ही अच्छा लगेगा। तो चलिए इसकी रेसिपी देख लेते हैं कि कैसे बनेगा। और खट्टा मीठा चटपटा बहुत ज़ोरदार बना है दोस्तों। चलिए इसकी रेसिपी देखते हैं। तो देखिए हमने आम ले लिया है केरी, तो इसमें गुठलियाँ अभी नहीं हैं, तो आराम से चाकू से कट जाएगा। तो इसको छील लेते हैं। और चार मिर्च हमने ले लिया है, तीन आम का हम बनाएँगे। तो राई ले लिए हैं, हल्दी और नमक। तो हमने देखिए इसको छील लिया है और इसको सुखाने की ज़रूरत नहीं है। और इस तरीके से स्लाइस में काट लीजिए, काट के इसको रख लीजिए। तो ये देखिए हमने राई ले लिया है, हरी मिर्च, हल्दी और नमक। इसको मिक्सी के जार में डाल देते हैं कुछ इस तरीके से। और हम थोड़ा सा पानी डाल देते हैं इसमें, ज़्यादा नहीं डालना है। और एक आम का स्लाइस डाल देते हैं इसमें, ताकि ये थोड़ा सा थिक हो जाए, गाढ़ा हो जाए। तो देखिए हमारा पीस के तैयार हो गया है। अब हम बाउल में डाल के शिफ्ट कर लिए हैं। अब हम मसाला सारा डाल देते हैं इसमें। अब सरसों का तेल डालेंगे। इसको हमने पकाया नहीं है सरसों का तेल, तो दो चम्मच के करीब डाल देते हैं। और कूटा मिर्चा डाल देंगे। और मिक्सी का जार में पानी आधा कप डाल के इसको मिला लिए हैं। पानी वाला ही अचार है तो इसलिए पानी इसमें पड़ेगा। तो बहुत टेस्टी बना है दोस्तों, सच में बहुत ही अच्छा और आसान तरीका है। आप ज़रूर बना के खाइएगा, एंजॉय करिएगा और अच्छा लगेगा तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा दोस्तों। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है।